हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे Railway NTPC एग्जाम का Practice set number 3। इससे पहले Practice set नंबर 1 और 2 ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ जो आप लोगों को pdf इसका है वो 9 बजे ग्रुप में प्रोवाइड करवा दिया जाता है, 10 बजे फिर सॉल्यूशन दे दिया जाता है और अभी 10:30 में इस वीडियो का, इस टेस्ट का explanation करवा दिया जाता है। तो अगर अभी तक आप हमारे ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का लिंक दे दिया गया है, वहां से जाकर आप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। आइए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन करने के लिए विजयवाड़ा शहर में कौन सा चीनी विद्वान रहा था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, जुआन जोंग नामक जो चीनी बौद्धि था वो विजयवाड़ा शहर में रहा था। चीनी बौद्ध धर्म की अगर बात करते हैं तो चीन जो है वो बौद्ध धर्म का सबसे बड़ा केंद्र है। विश्व की लगभग 65% जो बौद्ध हैं वो चीन में रहते हैं। एक और आप लोगों को याद होगा कि जो चीनी यात्री था हेन स्वांग, जो कि हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। नेक्स्ट हमारा कि कौन सा महल भारत के सबसे बड़े महलों में से एक, जिसे अंबा विलास के रूप में भी जाना जाता है और यह वाडियार महाराजा का भी निवास था। तो ये किसे जाना जाता है? मैसूर का महल, जो कि कर्नाटक मैसूर में स्थित है। और इस महल का जो निर्माण है वो वाडियार वंश का शासक जो था वो कृष्णराज चतुर्थ के ने अपने निवास के लिए करवाया था। ऐसा माना जाता है कि इस महल को प्रारंभ में चंदन की लकड़ी से बनाया गया था। नेक्स्ट हमारा भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का गठन किसने किया था? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का जो गठन है वो लॉर्ड कनिंघम के द्वारा 1861 में किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Alexander Cunningham के द्वारा। एक चीज और याद रखिएगा, जो भारतीय इतिहास का जो वास्तविक खोज है वो 1784 में कलकत्ता में स्थापित एशियाटिक सोसाइटी के द्वारा किया गया था। साथ ही साथ आप लोग एक चीज और पढ़े होंगे कि 1904 में पुरातत्व विभाग की स्थापना जो है वो लॉर्ड कर्जन के काल में हुआ था। नेक्स्ट हमारा कि फादर ऑफ इंडियन सर्विसेज को क्या कहा जाता है? तो फादर ऑफ इंडियन सर्विसेज यानी भारत में सिविल सेवा का जो जनक है वो लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, Lord Cornwallis. Lord Cornwallis का जो टेन्योर था वो 1786 से लेकर 1793 तक था और फिर बाद में वो एक बार और आता है 1805 में। लॉर्ड कॉर्नवालिस से जो याद रखने वाली बातें हैं वो ये है कि 1793 में इसने प्रसिद्ध कॉर्नवालिस कोड का निर्माण करवाया था। 1793 में ही इसने, इन्होंने अस्थायी बंदोबस्त की पद्धति लागू की थी। इसने जिला में पुलिस थाना की स्थापना करके एक दरोगा को इसका इंचार्ज बनाया था और इसे भारत में नागरिक सेवा का जनक भी माना जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि ब्रिटिशों के विरुद्ध अमेरिकी क्रांति में लड़ने वाले एक देशभक्त पॉल रेवरे थे। उस शहर का नाम क्या था जहां वह रहते थे और जहां उनकी मृत्यु हुई? पॉल रेवरे का घर अभी भी इस शहर में स्थित है। तो वो किस शहर की बात कर रहा है? ये यूएसए का बोस्टन शहर का बात कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बोस्टन। ये यूएसए के बोस्टन के मूल निवासी थे और इनसे एक चीज और याद रखिएगा कि इन्होंने ही नारा दिया था कि प्रतिनिधि नहीं तो कर नहीं। नेक्स्ट है हमारा कि गुलानाबाद की लड़ाई महमूद होताकी के नेतृत्व में किस वर्ष लड़ी गई थी? तो गुलानाबाद जो है वो ईरान का एक महत्वपूर्ण शहर है और गुलानाबाद की जो लड़ाई है वो होतकी राजवंश और सिफीबी साम्राज्य की सेना के बीच 1722 में लड़ी गई थी।
नेक्स्ट हमारा कि द्विसदनीय विधानसभा का मतलब क्या है? तो द्विसदनीय विधानसभा का मतलब है कि विधायकों को दो अलग विधानसभाओं में बांटा जाता है। देखिए, अनुच्छेद एक सौ अड़सठ आप लोग पढ़े होंगे। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के आधार पर जो विधानमंडल का गठन होता है, विधानमंडल का गठन किया जाता है, जिसमें राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद तीनों शामिल होता है। जिस राज्य में विधानसभा और विधान परिषद दोनों होता है उसे ही हम लोग द्विसदनीय विधानमंडल कहा जाता है, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि विधान परिषद हो ही। अनुच्छेद 169 के आधार पर विधान परिषद का गठन संसद करता है, जो राज्यों में होना आवश्यक नहीं है। अभी वर्तमान में जैसे बिहार, यूपी हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तेलंगाना हो गया, ये सब में क्या है, विधान परिषद मौजूद है। नेक्स्ट हमारा कि कौन अस्थायी अवधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ प्रमुख के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। ये बात कर रहा है किसकी, ये बात कर रहा है कोरम व्यवस्था की। तो सुप्रीम कोर्ट में जो कोरम व्यवस्था को पूरा करने के लिए तदर्थ न्यायाधीश की जो नियुक्ति की जाती है वो है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। नेक्स्ट हमारा निम्न में से किसे एक टूटा हुआ तारा कहना अनुपयुक्त नहीं है? तो ये किसको नहीं है, ये अंश व अवशेष को नहीं है। नेक्स्ट है हमारा कि किस खगोल शास्त्री ने प्लूटो ग्रह का पता लगाया था? तो प्लूटो ग्रह का पता लगाने वाला जो खगोल शास्त्री था उसका नाम था क्लाड टाम्बो, जो कि 1930 में पता लगाया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। और एक चीज और याद रखिएगा, अभी वर्तमान समय में प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से अलग कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि प्लूटो का आकार जो है वो छोटा है और साथ ही साथ वह वरुण की कक्षा को भी काटता है, इसी के कारण उसे ग्रह की श्रेणी में शामिल नहीं रखा गया है। प्लूटो को अब बौना ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 11, कह रहा है निम्न शहरों में से कौन सा भूमध्य रेखा की लाइन पर पड़ता है? तो भूमध्य रेखा की लाइन पर पड़ता है पोंटनायक, जो कि इंडोनेशिया का एक शहर है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ग्लोब की अगर बात करते हैं तो ग्लोब पर जो दोनों ध्रुव, ध्रुवों के बीच, बीच जो काटने वाली जो रेखा होती है उसी को क्या कहा जाता है, भूमध्य रेखा कहा जाता है। भूमध्य रेखा पर सालों भर जो सूरज का प्रकाश होता है वो सीधा पड़ता है। नेक्स्ट हमारा ब्लैंक में ओजोन की उपस्थिति सूरज के हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों की पृथ्वी की सतह पर पहुंचने से रोकती है। ये बात कर रहा है स्ट्रेटोस्फीयर की। स्ट्रेटोस्फीयर यानी समताप मंडल क्या है? समताप मंडल का जो एक भाग है वो ओजोन मंडल है। समताप मंडल देखिए 18 से 32 किलोमीटर है और फिर 32 से 60 किलोमीटर क्या है, ओजोन मंडल है। समताप मंडल की अगर बात करते हैं तो समताप मंडल में वायु वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा होती है और इसमें किसी भी प्रकार का कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा कि जब कुल उपभोग उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपभोक्ता क्या हो जाती है? तो देखिए जब कुल उपयोगिता जो होती है वो सीमांत उपयोगिता से तीन प्रकार के संबंध होते हैं। पहला संबंध होता है कि जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता जो होती है वो शून्य होती है, और उसी तरह से जैसे जैसे कुल उपयोगिता बढ़ती है तो सीमांत उपयोगिता क्या होती है, कमी आती है, और जब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होती है तो कुल उपयोगिता क्या होती है, धनात्मक होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, शून्य होता है।
नेक्स्ट है हमारा अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले विश्वविद्यालय को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? तो उसे पुरस्कार दिया जाता है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और 2020 में ये किसे मिला है? 2020 में मिला है गुरु नानक देव विश्वविद्यालय, जो कि पंजाब का एक विश्वविद्यालय है, और इसमें एक ट्रॉफी के साथ पंद्रह लाख रुपए की पुरस्कार राशि प्रदान की जाती है। अगर हम बात करते हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार की, तो द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षक या खेल गुरु को दिया जाता है। और अर्जुन पुरस्कार की बात करते हैं तो खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट खेलने वाले को, खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट हमारा कि काली क्रांति के उत्पादन से संबंधित है, तो काली क्रांति जो है वो पेट्रोलियम के उत्पादन से संबंधित है। आप लोगों ने पढ़ा होगा हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पाद, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन, गुलाबी क्रांति प्याज और झींगा मछली उत्पादन और नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन। नेक्स्ट है हमारा कि एक मीटर किसके बराबर होता है, तो एक मीटर की अगर बात करते हैं तो देखिए यहाँ माइक्रोन में बात कर रहा है तो एक मीटर जो होगा वो ten to the power six micron के बराबर होगा। साथ ही साथ याद रखिएगा एक मीटर के बराबर ten to the power nine nanometre होता है, ten to the power twelve picometre होगा, ten to the power six femtometre होगा। और फीट में अगर बात करते हैं तो एक मीटर बराबर तीन दशमलव दो फीट होता है। नेक्स्ट हमारा कि यदि 10 केजी भार की बाइस्किल 20 मीटर पर सेकंड की गति से चलती है तो बाइस्किल की गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो देखिए यहाँ गतिज ऊर्जा बराबर क्या होता है, के ई बराबर हाफ एम बी स्क्वायर, तो हाफ एम बी स्क्वायर फॉर्मूले पे रख दीजिएगा तो वन बाई टू इंटू में टेन इंटू में ट्वेंटी और इंटू में ट्वेंटी, इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा 2000 जूल। क्योंकि काइनेटिक एनर्जी है तो गतिज ऊर्जा की यूनिट होगी जूल। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 2000 जूल। नेक्स्ट हमारा कि यदि अक्षर छोटा दिखाई देता है तो कौन सा लेंस होगा, और अगर अक्षर छोटा दिखाई देता है तो अवतल लेंस होगा, क्योंकि अवतल लेंस में आप लोग पढ़े होंगे कि अवतल लेंस में जो प्रतिबिंब होता है वो सीधा और आभासी एवं वस्तु से छोटा होता है, चाहे वस्तु कहीं भी रखी जाए। नेक्स्ट हमारा रेफ्रिजरेटर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो रेफ्रिजरेटर जो है वो बाष्पीकरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। रेफ्रिजरेटर से याद रखिएगा, रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक के रूप में फ्रियॉन 12 का उपयोग किया जाता है और इसकी खोज जो है वो हैरिसन एवं कैटलिन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट हमारा कि किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक इकाई आवेश के स्थानांतरण में हुआ कार्य क्या कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, ये विभवांतर कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विभवांतर। विभवांतर को वोल्ट मीटर के द्वारा मापा जाता है और विभवांतर बराबर होता क्या है, डब्ल्यू अपॉन में क्यू, यानी कि कार्य अपॉन में आवेश। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे धारा की, तो धारा आप लोगों को पता ही होगा कि आवेश के प्रवाह की दर को ही हम लोग क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। शक्ति की अगर बात करते हैं तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। और प्रतिरोध की अगर बात करते हैं रेसिस्टेंस की, तो किसी पदार्थ का वह गुण जिसके कारण वह स्वयं में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का विरोध करता है उसे ही हम लोग प्रतिरोध कहते हैं। और प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो ओम होता है।
नेक्स्ट है हमारा कि पेंट करने वाली मशीन आधारित है, तो पेंट करने वाली जो मशीन है वो बर्नौली के सिद्धांत पर आधारित है। अब बात होती है कि बर्नौली का प्रमेय है क्या, यानी बर्नौलीज थ्योरम कहता क्या है। तो बर्नौलीज थ्योरम कहता है कि जब कोई आदर्श द्रव किसी नली में धारा रेखीय प्रवाह में बहता है तो उसके मार्ग के प्रत्येक बिंदु पर उसके एकांक आयतन की कुल ऊर्जा का योग जो होगा वो नियत होता है। साथ ही साथ एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, वेंचुरी मीटर किस पे कार्य करता है, तो वो भी बर्नौली के सिद्धांत पे कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा कि बल की परिभाषा को किस आधार पर व्याख्यापित किया जा सकता है। तो देखिए ये बात कर रहा है न्यूटन के लॉ के, तो न्यूटन फर्स्ट लॉ मतलब न्यूटन के गति का पहला नियम जो होता है वो क्या बताता है, बल की परिभाषा मिलती है। न्यूटन के गति के पहले नियम से याद रखिएगा, इसे गैलीलियो का नियम या जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। अगर हम बात करते हैं न्यूटन की गति के दूसरे नियम, तो दूसरे नियम से बल का व्यंजक प्राप्त होता है जो कि होता है एफ बराबर एम ए। और तीसरे नियम की अगर बात करते हैं तो न्यूटन के गति का तीसरा नियम कहता है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, कह रहा है गैल्वनीकरण जंग से बचाने वाली एक प्रक्रिया है जिसमें स्टील और लोहे पर कोटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। तो स्टील और लो, लोहे पर किसकी कोटिंग की जाती है, जिंक की कोटिंग की जाती है। और यही जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, गैल्वनाइजेशन कहलाती है। इसमें जंग नहीं लगने का कारण क्या है कि जब जिंक का परत चढ़ जाता है तो लोहे जो है वो नमी के संपर्क में नहीं आने देता है ये जिंक लोहे को, और इसीलिए उस पर जंग नहीं लगता है। जिंक की अगर बात करते हैं तो जिंक के एटॉमिक नंबर होता है थर्टी। नेक्स्ट हमारा प्रजनक यानी ब्रीडर रिएक्टर वह है जिसमें, तो ब्रीडर रिएक्टर रिएक्टर वह कहलाता है जिसमें विखंडनीय पदार्थ की जितनी खपत होती है उत्पादन उससे अधिक होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आप लोग एक पढ़े होंगे कि कलपक्कम जो है कहाँ है, तमिलनाडु में है, और उसमें यही ब्रीडर रिएक्टर का यूज होता है। नेक्स्ट है हमारा कि ब्लैंक अनुवांशिक गुणों का वाहक है, तो अनुवांशिक गुणों का वाहक कौन है, डीएनए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A DNA. DNA का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। और ये जो डीएनए होता है वो डीएनए की जो श्रृंखला होती है वो हाइड्रोजन बॉन्ड से बंधी हुई होती है। एक और होता है आरएनए। आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, और इसका मुख्य कार्य जो होता है वो प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना होता है। नेक्स्ट है हमारा अनुनाद आवृत्ति पर एक श्रेणी अनुनादी प्रपथ में, तो वह आवृत्ति जिस पर चालक तार का प्रतिरोध कम होता है वो अनुनाद आवृत्ति कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, धारा जो होता है वो अधिकतम होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारा, जब कोई व्यक्ति केवल नजदीक होने वाले वस्तुओं को ही देख पाए तो इस स्थिति को कहा जाता है। तो देखिए नजदीक दृष्टि दोष इसको कहा जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, निकट दृष्टि दोष। और निकट दृष्टि दोष के निवारण के लिए हम लोग किस चीज का उपयोग करते हैं, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। एक होता है दूर दृष्टि दोष जिसमें निकट की वस्तु दिखाई नहीं देती है और दूर की वस्तु दिखाई देती है, और उसके उपचार के लिए हम लोग उत्तल लेंस का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट हमारा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन का सामान्य नाम क्या है, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन का नाम है नींबू पानी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारा पीसीबी का पूरा नाम निम्न में से क्या है, तो पीसीबी होता है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number C, printed circuit board. Printed circuit board का जो आविष्कारक है वो ऑस्ट्रिया के एक इंजीनियर है जिनका नाम है पॉल इसलर।
और पीसीबी है क्या? पीसीबी एक इलेक्ट्रॉनिक प्लास्टिक का बना बोर्ड होता है जिस पर परिपथों का जाल बिछा हुआ होता है और मुख्य पीसीबी का जो उपयोग है वो मदरबोर्ड के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट हमारा रेड डाटा बुक, जिसे लाल सूची भी कहते हैं, क्या है? तो रेड डाटा बुक जो है वो संकटग्रस्त पशुओं, पेड़ों इत्यादि का विस्तृत दस्तावेज या रिकॉर्ड है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, संकटग्रस्त पशुओं, पेड़ों इत्यादि का विस्तृत दस्तावेज। एक आपने नाम सुना होगा IUCN, International Union for Conservation of Nature, और इसी के द्वारा ये लाल किताब प्रकाशित किया गया था जिसमें दुनिया के सभी प्रकार के जीवों की जानकारी दी जाती है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 31, कह रहा है एक ऊंची इमारत के सिर से एक गेंद जो है वो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से गिराई जाती है, तो 3 सेकंड पश्चात उसका वेग क्या होगा? आपने एक फार्मूला पढ़ा था v बराबर u प्लस जी टी, ठीक है। यहाँ पे v क्या है? V यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है और u इनिशियल वेलोसिटी है। तो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी कितना हो जाएगा? इनिशियल वेलोसिटी हो जाएगा जीरो, g का मान यहाँ पे कितना हो जाएगा 9.8 और यहाँ पे t का मान कितना हो जाएगा 3। तो जब 9.8 और 3 और जी यू का मान 0, तो यहाँ से v का मान कैलकुलेट कीजिएगा तो आ जाएगा 29.4 मीटर पर सेकंड। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारा कि किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है? तो इंदिरा रसोई योजना की जो शुरुआत करने वाला जो राज्य है वो है राजस्थान। और राजस्थान सरकार के द्वारा जो ये योजना है वो पिछड़ा वर्ग के लोगों को शुद्ध और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना है जो आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं, और उसमें ये योजना के तहत जो है वो आठ रुपये में भोजन की थाली उपलब्ध कराया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Rajasthan. Rajasthan से याद रखिएगा, राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम है अशोक गहलोत, यहाँ के राज्यपाल के नाम है कलराज मिश्र, और अन्नपूर्णा दुग्ध योजना, जन सूचना पोर्टल, मुक्ति कारवा अभियान, ये सब भी राजस्थान के द्वारा कुछ चलाए जाने वाली योजनाएं हैं। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में एडिडास का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो एडिडास का ब्रांड एम्बेसडर अभी नियुक्त किया गया है मानुषी छिल्लर को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number D Manushi Chhillar. आप लोगों को याद होगा कि ये मिस वर्ल्ड बनी थी 2017 में और ये जो है वो रोहतक हरियाणा से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 34 कह रहा है कि हाल ही में केंद्र सरकार तथा बोडो समुदाय के बीच समझौता हुआ, बोडो समुदाय का संबंध जो है वो किस राज्य से है? तो बोडो समुदाय का जो संबंध है वो असम राज्य से है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में असम सरकार, भारत सरकार और बोडो समुदाय के बीच एक त्रिपक्षीय समझौता हुआ है और इस समझौते के अनुसार ये निर्णय लिया गया है कि अब जो बोडोलैंड क्षेत्र के अंतर्गत जो असम में चार जिला आता था उसके स्थान पर अब सात जिला आएगा और इस समझौते के परिणाम स्वरूप केंद्र और राज्य सरकार के विकास के लिए 1500 करोड़ रुपए का विशेष पैकेज जारी करेगी। और साथ ही साथ जो बोडो समुदाय में मारे गए लोग हैं उनके परिवार के लिए पांच लाख रुपए मुआवजे के रूप में भी दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इसरो ने अंतरिक्ष यात्रियों के प्रशिक्षण हेतु मानव अंतरिक्ष उड़ाने केंद्र की स्थापना कहाँ करने की घोषणा की है? तो ये कहाँ किया है? कर्नाटक में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए और इसके लिए सत्ताईस सौ करोड़ रुपए का प्रस्ताव रखा गया है। इसरो की अगर बात करते हैं तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना जो है वो 15 अगस्त 1969 को किया गया था। इसके प्रथम अध्यक्ष थे विक्रम साराभाई और अभी वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं के सिवन। के सिवन से एक चीज और याद रखिएगा, अभी के सिवन को तमिलनाडु सरकार ने वर्ष 2019 का डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार भी प्रदान किया है।
नेक्स्ट हमारा पुस्तक कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग किस व्यक्ति के कार्यकाल पर आधारित है? तो ये जो है वो वेंकैया नायडू के कार्यकाल पर आधारित है। वेंकैया नायडू अपने तीन साल पूरा करने पर अपने भाषणों का संकलन जो है वो इस पुस्तक में प्रस्तुत किए हैं। एक चीज़ और याद रखिएगा, इस पुस्तक का जो विमोचन है वो प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि हाल ही में किस व्यक्ति को जम्मू कश्मीर का उपराज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो जम्मू कश्मीर का उपराज्यपाल नियुक्त किया गया है मनोज सिन्हा को। इससे पहले जो जम्मू कश्मीर के पहले उपराज्यपाल थे, आप लोगों को पता होगा कि 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर जो है वो एक केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। और केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद जो यहाँ के पहले उपराज्यपाल थे उनका नाम था गिरीश चंद्र मुर्मू, जिनको कि अब चौदहवें सीएजी यानी कि नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक बना दिया गया है और उनके स्थान पर अब मनोज सिन्हा को जम्मू कश्मीर का उपराज्यपाल बनाया गया है। नेक्स्ट है हमारा कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। यह सर्वेक्षण केंद्रीय आवास एवं शहरी मामले मंत्रालय द्वारा जारी किया गया, ये बिल्कुल सही है। और यह जो है वो पांचवा संस्करण है इसका। इस सर्वेक्षण में सर्वश्रेष्ठ गंगा टाउन का पुरस्कार वाराणसी को दिया गया, ये भी बिल्कुल सही है। राज्यों में सबसे स्वच्छ राज्य जो है वो मध्य प्रदेश को चुना गया, ये गलत है, क्योंकि देखिए इसमें दो श्रेणियां रखी गई थी। एक रखा गया था सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकायों वाले राज्य और एक सौ से कम शहरी स्थानीय निकायों वाले राज्य। तो सौ से अधिक शहरी स्थानीय निकायों वाले अगर राज्यों की बात करते हैं तो पहले नंबर पर है छत्तीसगढ़, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर है मध्य प्रदेश। और सौ से कम वाले की अगर बात करते हैं तो पहले नंबर पे है झारखंड, दूसरे नंबर पे हरियाणा और तीसरे नंबर पे उत्तराखंड। तो ये मध्य प्रदेश नहीं है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। चौथा पॉइंट कह रहा है इस सर्वेक्षण में इंदौर लगातार चौथी बार प्रथम स्थान पर रहा है, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा जी ट्वेंटी देशों की पर्यावरण मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई, इसकी अध्यक्षता किस देश ने किया है? तो इसकी अध्यक्षता जो है वो सऊदी अरब के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, Saudi Arab. G twenty की अगर बात करते हैं तो जी ट्वेंटी जो है वो विकसित एवं विकासशील देशों का एक संगठन है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया था। ये जो पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हुई थी इसमें भारत की तरफ से कौन भाग लिए थे? भारत की तरफ से पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट हमारा मीटू पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये है पुस्तक hashtag me too collection of short story, ये लॉन्च की गई है करण पुरी के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, करण पुरी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से अगर कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपको इसका pdf चाहिए तो आप व्हाट्सएप ग्रुप जाके ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ डेली नौ ए एम पे आप लोगों को टेस्ट सेट प्रोवाइड करवा दिया जाता है, दस बजे आपको आंसर की प्रोवाइड करवा दिया जाता है और ठीक साढ़े दस बजे आप लोगों को इसका जो है वो डिस्कशन करवा दिया जाता है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.